इस पेड को गिरफतार क्यों किया गया है इसके पीछे की पूरी स्टोरी जानिये इस वीडियो में दुनिया की सबसे सफल समुद्री डाकु कौन है इस पेड को आप देखते ही चौक जाएंगे तो चलिए देखते हैं इन सारे सवालों की जवाब तो हलो दोस्तो स्वागत है आप सभी की चैनल फैक्ट अराइवल पे तो आज की इस वीडियो में हम बाग करेंगे कुछ रैंडम फैक्ट के बारे में तो चलिए बढ़ते हैं फैक्ट की तरफ फैक्ट नमबर वन क्या आपको पता है कि दुनिया की सबसे समुद्री डाकू एक महिला थी जो कि इनुईसी सदी की चीनी समुद्री डाकू चिंग सी एक पूर्व यौनकर्मी और भयानेक समुद्री डाकू चेंग की विद्वा अपने आप में एक बेहत सफल समुद्री बन गई अपने पती के बाद और अंतत 1800 से अधिक समुद्री डाकू जाजो और 80,000 पूर्सों की कमान सम्हाली थी फैक्ट नमबर टू जबुतिकावा नाम का एक पेड होता है और इस पेड की सबसे खास बात यह है कि इस पेड के फल इस पेड की साखाओ पर नहीं बलकि प हमें के दिलाता है कि यह जल रहा है इसलिए मसाले आतार भौजन में जलन मासूस होता आए वास्तों में जलन सब तुमारे दिमाग में है VISTAल लुगों में फॉक्स नहीं बलकि एक लाल कलर का पांडा होता है क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में एक जगा जिसका नाम है लेंडी कोटल और वहां की सबसे खास बात यह है कि वहां पर एक बहुत बड़ा पुराना बरगत का पेड़ जिसे पिछले 122 सालों से जंजीरों में बात कर रखा गया और उसे अभी तक खोला नहीं गया दरसल कुछ ऐसा हुआ कि 898 में वहां पर एक अंग्रेज आफिसर था जिसका नाम जेम्स स्कॉाइड था वह एक रात को जब वो पेड़ के आसपास घूम रहा था तो उसे लगा कि वो पेड़ उसकी तरफ बढ़ रहा है उसे खत्रा महसूस हुआ तो उसने अपने हवलदारों को उस पेड़ को गिरफतार करने के लिए और दे दिया और तब से वो गिरफतार है मजे की बात यह है कि उस रात को उस ओफिसर ने पिया हुआ था पर तब भी उसका गिरफतारी आज भी चल रहा है तो अगर आपको वीडियो से जानकारी मिली हो तो प्लीज वीडियो को आप तक सबसे पहले पाउस के थैक्स फोर वाचिं दिस वीडियो